हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः आज के इस न्यू वीडियो में, जो कि Chandigarh special education MCQ series 6 है, छठवीं वीडियो है, जिसमें आपको 20 क्वेश्चंस मिलेंगे। बहुत जल्द मैराथन क्लास भी आ, मिलेगी आपको, जिसमें आ, कोशिश करेंगे कि 40 से 50 क्वेश्चंस आपको उसमें मिलें। और ऐसे स्पेशल एजुकेशन से संबंधित वीडियोज़ को देखने के लिए चैनल पर विजिट करिए, देखिए, समझिए। उम्मीद है कि आपको फ़ायदा होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को, जिसमें 20 क्वेश्चंस बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। हो सकता है कि पहले आप पढ़ भी चुके हों या कहीं ना कहीं से सर्च करके पढ़ लिए हों। कुछ ना कुछ क्वेश्चंस आपको बहुत सारे आते रहते हैं, कुछ आपके लिए नए भी हो सकते हैं। चलिए आज का हमारा पहला सवाल है प्रश्न नंबर 101 जो आपके सामने है कि भीषिका विकृति किसका एक प्रकार है, जिसे हम पैनिक डिसऑर्डर कहते हैं। तो एक किसका एक टाइप्स है? हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। ऑप्शन ए लर्निंग डिसेबिलिटी, अधिगम अक्षमता, इसके टाइप्स हो नहीं सकते क्योंकि आप जानते हैं कि इसमें डिसलेक्सिया, डिसग्राफिया, डिसकैलकुलिया, डिस्प्रैक्सिया, डिसलेलिया वगैरह होते हैं या डिसअफेजिया, तो ये इसका हो नहीं सकता है। ऑप्शन बी स्वलीनता स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर, जिसे ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर कहते हैं, ये भी नहीं है क्योंकि इसमें रेट्स डिसऑर्डर, अस्पर्जर सिंड्रोम या फिर childhood disintegrative disorder, pervasive developmental disorder या ऑटिस्टिक डिसऑर्डर होते हैं। ऑप्शन सी एंजाइटी डिसऑर्डर या फिर ऑप्शन डी खाना विकार, ईटिंग डिसऑर्डर जो एनोरेक्सिया नर्वोसा होता है या उससे संबंधित है, तो यहाँ पर ये भी नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर 101 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, चिंता विकार या एंजाइटी डिसऑर्डर से रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 102 जो आपके सामने है कहता है एनाल्जेसिया का क्या अर्थ है? एनाल्जेसिया का अर्थ क्या है? ऐसे ऐसे उटपटांग के ही कई बार सवाल आ जाते हैं एग्जाम में। एनाल्जेसिया का अर्थ क्या, हमारे पास चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन ए कि रोगी के शरीर में अति संवेदनशीलता का होना, जो हाइपर सेंसिटिविटी होता है। ऑप्शन बी रोगी के शरीर में दुख या दर्द के प्रति कोई संवेदनशीलता का ना होना। ऑप्शन सी हाथों का शून्य हो जाना, या फिर ऑप्शन डी अंग का कट जाना या कटना। क्वेश्चन नंबर 102 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, कि अगर किसी को एनाल्जेसिया है तो रोगी अगर है उससे या समस्याग्रस्त है तो उसके शरीर में दुख या दर्द के प्रति कोई संवेदनशीलता नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 103 जो आपके सामने है कहता है एडीपी योजना कब शुरू हुई? ऐसे भी सवाल आ सकते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए 1912 है, ऑप्शन बी उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ इक्यासी, ऑप्शन डी 2021। क्वेश्चन नंबर या प्रश्न नंबर 103 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, उन्नीस सौ इक्यासी, नाइनटीन एट्टी वन।
क्वेश्चन नंबर 104, प्रश्न 104 जो हमारे सामने है, हीव्स का क्या अर्थ है? H I V E S, heaves का क्या अर्थ है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए चिंतन समस्या से संबंधित है, या फिर ऑप्शन बी दाढ़ी ना बढ़ना, ऑप्शन सी बालों का झड़ना, या फिर ऑप्शन डी त्वचा में ददोरे पड़ जाना। तो क्वेश्चन नंबर 104 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer. Hives का अर्थ होता है कि त्वचा में ददोरे पड़ जाते हैं, तो ये उससे रिलेटेड है। क्वेश्चन नंबर 105 जो आपके सामने है, चलिए इसके बारे में जानते हैं। कहता है जब कोई विशेष शिक्षक अपनी कक्षा में दिव्यांग विद्यार्थियों की अधिगम संबंधी समस्याओं का समाधान करता है तब वह क्या कहलाता है? मतलब कोई एक स्पेशल एजुकेटर है और उसकी क्लास में प्रॉब्लम्स है या स्कूल की क्लास में प्रॉब्लम्स हैं, तो अगर क्योंकि वो एक स्पेशल एजुकेटर है और उसी स्कूल की समस्या है, उसी क्लास की समस्या है, उसका समाधान करने की कोशिश करता है, तो एक लोकल सेटिंग हो गया। तो जब ऐसे होता है तो किस तरीके का शोध होता है? ऑप्शन ए कार्यात्मक शोध है जिसे एक्शन रिसर्च कहते हैं, ऑप्शन बी व्यवहारात्मक शोध है जिसे अप्लाइड रिसर्च कहते हैं, या फिर ऑप्शन सी प्रयोगात्मक शोध जिसे एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कहते हैं, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 105 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, action research या कार्यात्मक शोध है ये। अब समस्याएँ हैं वहाँ की, एक लोकल सेटिंग है। ये माना जाता है कि अगर लोकल सेटिंग में, लोकल सिचुएशंस में प्रॉब्लम है और आप उसी क्षेत्र के मालिक हैं, उसी क्षेत्र के मालिक के साथ साथ उस क्षेत्र में वर्किंग है, कार्य करते हैं, उसी क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, तो अगर वैसी समस्याओं का समाधान करते हैं तो वो एक एक्शन रिसर्च होता है। कोशिश करेंगे कि रिसर्च से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चंस आपको और दे दें। क्वेश्चन नंबर एक सौ छः, एक सौ, वन ज़ीरो सिक्स आपके सामने है सवाल, यदि कोई बालक अपनी समस्या स्वयं हल कर लेता है तो आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी? कोई समस्या थी, खुद ही कर लिया, आपसे पूछा भी नहीं, तो फिर आपकी प्रतिक्रिया क्या होगी? ऐसे भी सवाल आ सकते हैं। हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए, बालक को कुछ नहीं कहेंगे। ऑप्शन बी, बालक को पुरस्कृत करेंगे। ऑप्शन सी, बालक को दंडित करेंगे। ऑप्शन डी, बालक को दोबारा ऐसा ना करने को कहेंगे। क्वेश्चन नंबर एक सौ सिक्स, एक सौ छः का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, कि उसे पुरस्कृत करेंगे। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, आपने मतलब बिना पूछे ही समस्या को सॉल्व कर लिया। अच्छा, पुरस्कृत का मतलब केवल ये नहीं कि रुपए ही देना है, शाबाशी दे सकते हैं आप। अब पुनर्बलन कई तरीके का होता है, रिवार्ड शब्दों के माध्यम से भी दे सकते हैं और वस्तुओं के माध्यम से भी दे सकते हैं। सिचुएशंस कैसी है उससे हमारे डिमांड क्या करती है। फिलहाल option B is the correct answer. Question number 107 जो कहता है कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ? आ, ये शायद आप इससे परिचित होंगे, इसको डिटेल में भी पढ़िए। ये अगर कहीं पर गरीबी है, भुखमरी है या ऐसे सिस्टम्स हैं तो उनको दूर करने का काम ये कार्यक्रम करता है।
इस, ये सवाल है इसके अंतर्गत कि संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम कब शुरू हुआ। हमारे पास चार ऑप्शन है जिसको यूएनडीपी कहते हैं। ऑप्शन ए 10 दिसंबर 1965, ऑप्शन बी 22 दिसंबर 1965, ऑप्शन सी 22 नवंबर 1965 1965, या फिर ऑप्शन डी 19 अप्रैल 1919 1999। तो क्वेश्चन नंबर 107 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, 22 नवंबर 1965 को ये शुरू हुआ था। क्वेश्चन नंबर 108 जो आपके सामने है कहता है कि ई सी सी ई का पूर्ण रूप क्या है। ये आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। Option A early childhood curriculum and education, option B emotional care of correspondence education, option C educational core curriculum evaluation, या फिर option D early childhood care and education. Question number 108 का जो हमारा सही जवाब है option D is the correct answer, कि जो ई सी सी ई होता है जो early childhood care and education से रिलेटेड है ये। क्वेश्चन नंबर 109, इसको बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि हो सकता है आप जानते भी हों, और कमेंट करके भी ज़रूर बताया करिए कि क्या स्थिति है क्वेश्चंस की, कितने आपको आते हैं नहीं। क्वेश्चन नंबर 109 जो 109 है 109 उसका क्वेश्चन है आपके सामने कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के भाग एक के किस अध्याय में भारतीय सांकेतिक भाषा की बात की गई है। ऐसे भी सवाल आ सकते हैं। आप जानते हैं कि साइन लैंग्वेज की बात की गई है ट्वेंटी ट्वेंटी में, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, जो नेशनल एजुकेशन पॉलिसी है। यहाँ पर इसकी इंग्लिश बिल्कुल भी रॉन्ग है, ये ध्यान रखिएगा, इसलिए इसकी इंग्लिश ठीक नहीं है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के भाग एक के किस अध्याय में भारतीय सांकेतिक भाषा की बात की गई है? हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए चैप्टर टू यानी कि अध्याय दो, ऑप्शन बी चैप्टर थ्री यानी कि अध्याय तीन, चैप्टर फोर यानी कि अध्याय चार, या फिर डी ऑप्शन जो है चैप्टर फाइव यानी कि अध्याय पाँच। तो क्वेश्चन नंबर 109 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer. ये अध्याय चार में बात की गई है, चैप्टर फोर में बात की गई है, ये ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 110, ऐसे भी प्रश्न आ सकते हैं कि निम्नलिखित में से कौन बधिरांधता से ग्रसित है। अब आपको एक व्यक्ति को पहचानना होगा कि वह डेफ ब्लाइंड से रिलेटेड है भी कि नहीं है। हमारे पास चार ऑप्शंस हैं। Option A Gaukaran Patil, option B Kim Peek, option C Marlee Matlin, option D Julia Brace. जो पहला ऑप्शन है इसमें जो 110 का जो सही जवाब है option D is the correct answer, Julia Brace जो कि डेफ ब्लाइंडनेस से ग्रसित हैं इस चार ऑप्शंस में से। जो गोकर्ण पाटिल है ये सुन नहीं सकते, बोल नहीं सकते, इनके दोनों हाथ भी नहीं हैं, एक बेहतरीन पेंटर हैं, बहुत अच्छी पेंटिंग करते हैं, राष्ट्रपति से भी अवार्डेड हैं, गोल्डन बुक ऑफ अवार्ड से भी अवार्डेड हैं। किम पीक ये एक ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर से ग्रसित हैं, जो इसको सेवेंट सिंड्रोम है, बहुत ही अमेजिंग मेमोरी है। एक किताब को एक साथ दोनों पेज लेफ्ट और राइट को एक साथ पढ़ सकते हैं और लगभग 98% इनको याद रह जाता है। मार्ली मैटलिन एक ये भी अमेरिकन एक अभी एक्टिंग करते हैं, मतलब एक एक्टर हैं, एक्टिविस्ट हैं और ख़ास करके ये हियरिंग इम्पेयरमेंट है। और जूलिया ब्रेस ये डेफ ब्लाइंड है। तो हमारे सवाल में था कि निम्नलिखित में से कौन बधिरांधता से ग्रसित है, जो डेफ ब्लाइंडनेस है वो है option D is the correct answer, Julia Brace. बहुत सारी वीडियो जो ग्रेट पर्सनालिटी से रिलेटेड बन रही हैं, आप उन्हें भी देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 111 है कि विश्व हीमोफीलिया दिवस कब मनाया जाता है? शायद ऐसे भी प्रश्न आ सकता है जेबीटी में या टीजीटी में भी आ सकता है, कोई ज़रूरी नहीं कि केवल जेबीटी में आए। हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए बारह अप्रैल, ऑप्शन सी सॉरी बी सत्रह अप्रैल, ऑप्शन सी उन्नीस अप्रैल, ऑप्शन डी बाईस अप्रैल। क्वेश्चन नंबर 111 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, सत्रह अप्रैल को हर साल मनाया जाता है। ये क्वेश्चन नंबर 112 कहता है कौन सा अधिनियम आईईपी से संबंधित है? ध्यान रखिएगा, बहुत बड़ी बात है, आईईपी की हर एक्ट बात नहीं करता है। इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशनल प्रोग्राम या यूँ कहें कि आईईपी की शुरुआत ही किसने की है, तो इन चारों एक्ट में से एक है option A Indian lunacy act जो 1912 में आया था, option B mental health act जो उन्नीस सौ सतासी नाइनटीन एटी सेवन में आया था, ऑप्शन सी आइडिया जो 2004 में आया था, या फिर ऑप्शन डी आरसीआई एक्ट जो उन्नीस सौ बानवे में आया। क्वेश्चन नंबर 112 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, IDEA individuals with disabilities education act 2004, इसके अंतर्गत आईपी संचालित है। क्वेश्चन नंबर 113 जो आपके सामने है, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के अनुसार ग्रेड फर्स्ट में प्रवेश वाले सभी छात्र स्कूल के लिए तैयार हैं, यह सुनिश्चित करने की समय सीमा क्या है? हमारे पास चार ऑप्शन है, ऑप्शन ए 2035, ऑप्शन बी 2040, ऑप्शन सी 2030, ऑप्शन डी 2025। क्वेश्चन नंबर 113 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, इनका एजेंडा है 2030। बहुत सारे एजेंडा थे बट कंप्लीट नहीं होते हैं, फिलहाल प्रयास करते रहते हैं क्योंकि नहीं करेंगे तो उनकी रोजी रोटी कैसे चलेगी। फिलहाल क्वेश्चन नंबर 114 का जो आपके सामने सवाल है कि निम्नलिखित कथनों को पढ़िए और उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए कि इनमें से आखिर सही कौन है।
कथन वन है कि क्रियात्मक शोध का अर्थ स्थानीय सेटिंग से समाधान, स्थानीय सेटिंग में समाधान से है। अब कथन दूसरा, शुद्ध शोध प्योर रिसर्च जिसे फंडामेंटल रिसर्च कहते हैं, शुद्ध शोध का अर्थ केवल सिद्धांत निर्माण से है। तो हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए दोनों कथन सही हैं, ऑप्शन बी दोनों कथन गलत हैं, ऑप्शन सी केवल कथन पहला सही है, सॉरी केवल कथन एक गलत है, या फिर ऑप्शन डी केवल कथन दूसरा गलत है। क्वेश्चन नंबर 114 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, दोनों कथन सही हैं। ऐसे भी सवाल आपको मिलेंगे, ऐसे पैटर्न के भी सवाल आते हैं और अच्छी बात है कोई ना कोई सवाल आपको फंस जाए, एक दो नंबर की मदद अगर इनसे हो गई तो शायद बेहतर होगा। ये भी एक सवाल है, ऐसे भी आ सकता है, कोई ज़रूरी नहीं कि समस्या हो तभी पूछ ले, समस्या किसने पता लगाया ये भी पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर 115 है कि एनोरेक्सिया नर्वोसा, जो आप जानते हैं कि खाने से संबंधित एक बीमारी है, समस्या है, तो एनोरेक्सिया नर्वोसा विकृति को सबसे पहले किसने पता लगाया? Option A Brady, option B Lesser, option C sir William Gull, option D John Young. Question number 115 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, sir William Gull. Question number 116 जो आपके सामने है, शायद इससे सभी परिचित होंगे, फिर भी मैंने इसे रख दिया है और बहुत सारे लोग जो नहीं परिचित होंगे वो भी जान जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 116, एनवीडीए का पूर्ण रूप क्या है? एनवीडीए क्या है? पहली बात तो ये एक सॉफ्टवेयर है जो दृष्टिबाधित बच्चों के लिए काम आता है। Option A new visual declaration access, option B non visual desktop access, option C non visual drive accessibility, option D numerical visual desktop access. Question number 116 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, non visual desktop access. जो बच्चे देख नहीं सकते हैं वो भी आसानी से पढ़ सकते हैं सुन करके, क्योंकि उसका काम ही यही है। क्वेश्चन नंबर 117 है जो आपके सामने है, कहता है कि प्रभाव के आधार पर कारणों का पता लगाना क्या कहलाता है। ये एक रिसर्च के अंतर्गत आता है कि मान लीजिए कोई घटना घट चुकी है, अब हमें ये पता लगाना है कि किस कारण से हुई है, यानी कि डीवी के आधार पर आईवी का पता लगाना, इंडिपेंडेंट वेरिएबल जो कारण है। खास करके हमारे पास चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए प्रयोगात्मक शोध के अंतर्गत आता है, ऑप्शन बी वर्णनात्मक शोध, या फिर सी एक्सपोस्ट फैक्टो शोध रिसर्च, या फिर डी ऐतिहासिक शोध। क्वेश्चन नंबर 117 का जो हमारा सही जवाब है option C is the correct answer, ex post facto research.
क्वेश्चन नंबर 118 का प्रश्न आपके सामने है कि क्लाइंट केंद्रित जो क्लाइंट सेंटर्ड थेरेपी होती है उसके प्रतिपादन किसने किया? ये माना जाता है कि उन्होंने किया है कि option A Viktor Frankl, option B Carl Rogers, option C Binswanger या फिर option D Joseph H Pratt. Question number 118 का जो हमारा सही जवाब है option B is the correct answer, Carl Rogers. आप ज़रूर अपनी प्रतिक्रिया दिया करें कमेंट में। कई लोग जैसा भी आपका मन हो, अच्छा लगे तो अच्छा, बुरा लगे तो बुरा, बट शायद बेहतर होगा मैं उससे सुधार कर पाऊँगा। क्वेश्चन नंबर 119, 119, उस उपकरण का नाम बताइए जो दस्तावेज लेने और ब्रेल में टेक्स्ट को प्रिंट करने के लिए कंप्यूटर से जुड़ी हुई हो, होती है, जुड़ी हुई होती है, एक साथ पढ़िएगा। यानी कि अगर कोई दस्तावेज आपने ले लिया, कोई मटेरियल आपने ले लिया है डॉक्यूमेंट्स को और उसे ब्रेल में टेक्स्ट को प्रिंट कर दे तो उसको क्या कहते हैं? Option A braille printer, option B note takers, option C smart display, option D screen reading. Question number 119 का जो हमारा सही जवाब है option A is the correct answer, braille printer. ये भी सवाल शायद पूछा जा चुका होगा, नहीं पूछा जा चुका होगा कि भारतीय पागलपन अधिनियम में कितने अध्याय हैं, जिसको हम इंडियन लुनासी एक्ट कहते हैं, ये उन्नीस सौ बारह से संबंधित है। फिलहाल 120 के कितने अध्याय हैं, तो इसमें 120 का सही जवाब है ऑप्शन बी, इसमें 8 अध्याय हैं। ठीक है, तो ये आज के 20 क्वेश्चंस आई होप आपके लिए बेहतर रहे होंगे। आ, कमेंट करके ज़रूर बताइए, लाइक ज़रूर किया करिए, और अगर आपको लगता है कि आपके सहपाठी भी सीख लें, कोई और जान ले, तो आप शेयर भी कर सकते हैं। और नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, नोटिफिकेशन आता रहेगा। नहीं करेंगे तो भी चलेगा, सीखते रहिए, खुश रहिए, सफल होइए। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।